स्वाती मालिवाल के साथ वी बच सिलू की मामली में दिली पुलिस की शिर्वाती जाट में बड़ा परदफाश हुआ है दिल्ली पॉलिस के सूत्रों का दावा है कि स्वाती मालिवाल प्राविज गाड़ी से 13 माई को CM आवास गई जब विभाओं ने उनके साथ मारपीट की तो वो चिलाई भी जुसके बाद विभा कुमार ने उन्हें सीम हाउस से बाहर निकाल दिया जुसके बाद वो एक कैप से पुलिस स्टेशन पहुची थी तो सीम हाउस में सुवाती मालेवाल की पिचाई का मामला किसी रहस्त से कब नहीं है क्योंकि लोकसभा चुनाओ के बीच अभी तक इस मामले की जो तस्वीरे सामने आई है वो डाल में कुछ ना कुछ काला होने वाली खाहवत को जरूर सच साबित कर रही है देखे रिपोर्ट 13 माई की तारीक से लेकर केजरिवाल के पिए बिभफ कुमार के खलाफ F.I.R. तक के तारीकों के बीच कई घंटों का वक्त बीर चुका है तो लंबी चुपी साद लेती है आज वो कहती है आम आदमी पार्टी की बात घर की बात है सिर्फ इसी लिए क्योंके वो उनके साथ में साथ ही है वो उनके साथ मिलेवे ब्रष्टाचारी लोग आज उनके साथ ही है तो वो चुपी साद रही है क्यों नहीं बोल रही क्यों नहीं महला के लिए खड़ी हो रही कब तक ये दोगलापन चलता रहेगा और उसके नेता तो इस इंतजार में रहते हैं कि उनको मौका मिले और विपक्ष को बदनाम करें जब इस मामले में स्वाती मालिवाल की तरफ से पहली बार शिकायत की गई तो लिखित कुछ भी नहीं हुआ इसलिए संधे का दायरा पढ़ता गया लोग समझना चाहते थे कि क्या स्वाती मालिवाल ने अरविंद केजिरिवाल के पिये विभव कुमार पर पिटाई के जो आरोप लगाए हैं उनमें कितनी सच्चाई है ये सवाल उठे ही रहे थे कि 14 माई को आम आदमी पार्टी की तरफ से ये मान लिया गया कि हां स्वाती मालिवाल के साथ मार पिट की गई खुद संधे सिंग ने इस घटना की निंदा की अर्विंद केजरिवाल जी के आवास पर स्वाती मालिवाल जी मिलने के लिए पहुची थी ड्राइंग डूम में इंतजार कर रही थी इस बीच विभव कुमार जी वहाँ पर आते हैं और उन्होंने स्वाती मालिवाल जी के साथ बहुत बद्दिमी जी की अवधरता की संजे सिंग ने बात खबूल की तो बीजेपी ने मौके को हाथो हाथ लिया 15 माई को दिल्ली में जगा जगा परदरशन शुरू कर दिये गए उनका माल पिटाई हुई यह विशी उसका है और यह उनका अपने जो पीसी और कॉल करती उस पीसी और कॉल में बड़ा स्पेस्विक लिखा मैं सीयम के घर पर हूँ उन्हों ने मतलब केजरी वाल ने अपने पीए बेबब कुमार से मुझे बुरी तरह पिटवाया है पिटाई हुई जो भी हुआ उसकी जांच होगी अगर कंप्रेंड दर्ज करती उसकी जांच होगी इसमें राज़ीती की वीशे नहीं है और मेरा महिला आयोग भी इस मामले में एक्टिव हो गया लेकिन सवाल अभी भी बना हुआ था कि आखिर स्वाती मालिवाल कहा है और क्यों उन्होंने शिकायत दर्ज नहीं कराई आखिरकार 16 मई को कहानी में नया मोड आया जब स्वाती मालिवाल ने पिटाई कांड का पूरा सच मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ स्वाती मालिवाल जी का कि उन्होंने पुलिस में कंप्लेन दर्ज कराई दो दिन के बाद उन्होंने अपनी चुपी को तोड़ा एक बहुत ही उन्हें मेहनत लगी होगी किस प्रकार की वो ड्रॉमा से गुजर रही होगी ये पुछने वाली बात है कि उन्हें क्या बीत रही होगी लेकिन इससे पहले 16 मई को ही उत्तरपरदेश की राजधानी लखनाउ से एक चौकाने वाली तस्वीर आई जिसमें आरोपे बिभव कुमार अरुविंद केजरिवाल के साथ दिखाई दिए वो बिभव कुमार चिन पर स्वाती मालिवाल ने सीम हाउस में पिटाई का आरोप लगाया था ये तस्वीरे जब सामने आई तो केजरिवाल को लेकर सवाल खड़े होने लगे ये सवाल तब और गहराने लगे जब अخलेश और केजरिवाल की साजा प्रेस कांफरेंस में स्वाती मालिवाल को लेकर सवाल किया गया तो केजरिवाल ने चुपी साथ ली फिलहाल चुनावी समर के बीच हुई इस बिटाई कांट से जुड़े बहुत से सवालों के जवाब बाहाराना बाकी है